नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल पर, जहां पर हम आज की इस क्लास में एलिजी के बारे में जानेंगे। एलिजी जिसे दोस्तों एक शोक गीत कहा जाता है। एलिजी को क्या कहा जाता है? एलिजी का अर्थ होता है शोक गीत। अब ये जो एलिजी होती है या ये शोक गीत होता है, ये क्या होता है, इसके संबंध में अपन संपूर्ण जानकारी यहाँ पर प्राप्त करने वाले हैं। एलिजी जिसे हम क्या बोल रहे हैं, जिसे हम बोल रहे हैं शोक गीत। तो ये क्या होता है दोस्तों? A poem of mourning, a poem of mourning जिसमें M O U R N, mourn का अर्थ होता है शोक, किसी टाइप का दुख या शोक जो होता है उसको अपन बोलते हैं मोर्न। तो ए पोइम ऑफ मॉर्निंग मतलब दुख भरी कोई कविता होती है, उसको हम एलिजी कहते हैं। अगली लाइन कहती है कि it laments, लेमेंट का अर्थ होता है विलाप करना। ये एक टाइप का विलाप होता है, किसके ऊपर होता है? The death of a person, किसी व्यक्ति की डेथ पर, और the death of a beloved, या कोई खास प्रेमी या प्रेमिका उसकी डेथ पर, या किसी फ्रेंड की डेथ पर, या किसी रिश्तेदार की डेथ पर। उसकी डेथ पर एक जो विलाप किया जाता है उस विलाप को हम जो है एलिजी कहते हैं। एलिजी एक टाइप की दुख भरी कोई कविता होती है। उसके बाद अगर हम आगे, आगे बात करें कि सब्जेक्ट मैटर कैसा होता है, मतलब इसकी विषय वस्तु कैसी होती है, solemn and meditative. Solemn and meditative का अर्थ, सोलेम का अर्थ होता है दोस्तों गंभीर, गंभीर या सीरियस, सीरियस का सिनोनिम है। मेडिटेटिव मतलब ध्यान लगाने वाली। इसका जो विषय वस्तु होता है वो बहुत गंभीर होता है, सीरियस होता है और ध्यान लगाने योग्य होता है। उसके बाद हम बात करें कि ये एलिजी वर्ड जो है, ये जो अपन को दिख रहा है एलिजी वर्ड, ये कहाँ से आया है, किस भाषा का शब्द है। तो यहाँ पर है the term elegy is derived from the Greek word elegias. Elegias एक ग्रीक भाषा का वर्ड है, वहाँ से इस शब्द की उत्पत्ति मानी जाती है। अच्छा ठीक है, ये एलिगस जो है, एलिजस जो है, ये ग्रीक भाषा का वर्ड है और वहाँ से इस एलिजी वर्ड को लिया गया। तो इस एलिजस वर्ड का अर्थ क्या होता है? तो यहाँ पर इस लाइन में इसका अर्थ है एलिजस मीन्स ए सॉन्ग और ब्री ब्रीवमेंट। ब्रीवमेंट क्या अर्थ क्या होता है? ब्रीवमेंट का अर्थ होता है वियोग, मतलब किसी से बिछड़ना, उसको बोलते हैं वियोग। तो यहाँ पर ये जो एलिजस है इसका अर्थ होता है एक वियोग का गीत, मतलब किसी से बिछड़ने के रूप में जो गीत होता है उसको बोलते हैं sung along with the flute. और ये जो होता है ये गीत बांसुरी, फ्लूट होती है बांसुरी, बांसुरी के साथ गाया जाता है, मतलब किसी के वियोग में गाया जाने वाला गीत। वियोग क्या होता है? किसी से सेपरेशन, किसी के सेपरेट होने पर, कोई हमारा खास था वो हमसे अचानक से सेपरेट हो जाता है अलग हो जाता है, तो उसके याद में जो एक दुख भरा गीत गाया जाता है बांसुरी के साथ, उसको एलिजस कहा जाता है। और ये एलिजस जो है ये ग्रीक भाषा का शब्द है, इसी से इस वर्ड एलिजी की उत्पत्ति हुई होती है। और एलिजी का जो सब्जेक्ट मैटर होता है वो सोलेम और मेडिटेटिव होता है। उसके बाद हम अगली लाइन की बात करें यहाँ पर, in English literature elegy become popular during the sixteenth century. सोलहवीं शताब्दी में इसकी जो पॉपुलैरिटी थी वो बढ़ी थी और सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो है सोलहवीं शताब्दी में एलिजी हुई थी। और फिर आगे कहता है it begins, it begins when invocation. Invocation का अर्थ होता है मंगल गान, मतलब किसी की, उम, के लिए शुभ कामना करते हुए गीत गाना। टू म्यूज, म्यूज वहाँ पर ग्रीक किसी देवी देवता का नाम होगा, बट हमारे यहाँ म्यूज माता सरस्वती को माना जाता है। तो यहाँ पर है it begins with invocation to muse like epic. Epic में भी ऐसा ही होता है, आ, जो है मंगलचारण होता है, मतलब सबसे पहले उसकी प्रशंसा में कुछ अच्छी बातें बताई जाती हैं तो उसको मंगलचारण कहा जाता है। तो ये it begins with invocation to muse like epic, epic में भी ऐसा ही होता है और एलिजी में भी ऐ-, ऐसा ही होता है। और फिर आगे कहता है कि Christian elegy, Christian elegy begins with sad note but ends with the happy note. जो क्रिश्चियन एलिजी है उसकी स्टार्टिंग तो होती है सैड नोट से, दुख भरी सी उसकी स्टार्टिंग होती है, लेकिन उसका जो अंत होता है वो हैप्पी नोट से होता है। क्रिश्चियन एलिजी में ऐसा होता है। और फिर उसके बाद है in elegy questions on destiny, justice, fate are raised by the poet. और पोइट के द्वारा एलिजी के अंदर डेस्टिनी, भाग्य की बात की जाती है, न्याय की बात की जाती है और किसी के लिए अच्छा होना या बुरा होना उसके संबंध में बात की जाती है। ये सारी चीज़ें जो है उठाए जाते हैं, क्वेश्चन, प्रश्न उठाए जाते हैं किसके द्वारा, पोइट के द्वारा एलिजी के अंदर। तो आगे बात करेंगे अब हम इसी में कि एलिजी जो होती है ये कितने टाइप की होती है। चलिए देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे काइंड्स ऑफ एलिजी। एलिजी के काइंड्स की बात करें या एलिजी के प्रकार की बात करें कि एलिजी के प्रकार कितने होते हैं, तो दोस्तों दो प्रकार होते हैं। एक तो होती है पर्सनल एलिजी और एक होती है इम्पर्सनल एलिजी। और इन दोनों में क्या फ़र्क होती है और आपने कौन-कौन सी एलिजी पढ़ी हुई है उसके संबंध में भी अपन बात करेंगे। जैसे हम सबसे पहले पर्सनल एलिजी की बात करें तो in this elegy the poet laments, इस एलिजी में पोइट विलाप करता है, लेमेंट्स करता है on the death of a some close friend, beloved और रिलेटिव। किसी खास दोस्त, प्रेमी या प्रेमिका की मृत्यु पर या किसी रिश्तेदार की मृत्यु पर जो विलाप किया जाता है उसको पर्सनल एलिजी कहते हैं। किसी एक व्यक्ति के लिए पर्सनल एलिजी। जैसे आर्नोल्ड ने लिखी थी। आर्नोल्ड ने एक एलिजी लिखी थी रग्बी चैपल, और ये आर्नोल्ड इस एलिजी को लिखने वाले थे। और आर्नोल्ड ने जो है ये किसके लिए लिखी थी? अपने फादर की डेथ पर लिखी थी। इनके फादर की डेथ हुई थी आर्नोल्ड के, तो अपने फादर की डेथ पर इन्होंने रग्बी चैपल नाम की एक एलिजी लिखी थी। चूँकि ये इनके पिता से रिलेटेड थी, तो कोई सी भी ऐसी एलिजी जो हमारे क्लोज फ्रेंड के ऊपर या हमारे प्रेमी या प्रेमिका के ऊपर या हमारे खास रिश्तेदार की डेथ के ऊपर दुख भरा जो गीत होता है वो हमारी पर्सनल एलिजी होती है। ऐसी आर्नोल्ड के द्वारा रग्बी चैपल लिखी गई थी जो उनकी फादर की डेथ पर लिखी गई थी। और दूसरी है इम्पर्सनल एलिजी। इम्पर्सनल एलिजी में क्या होता है कि in this elegy the poet gives an human destiny और over some aspect और कंटेम्प्रेरी लाइफ एंड literature, यानी कि समकालीन परिस्थितियों का जो जनजीवन होता है या जो साहित्य होता है उसके ऊपर, मतलब किसी एक पर्टिकुलर पर्सन से रिलेटेड नहीं होता, जि-, जिस समय जो काल चल रहा है उसमें जनजीवन कैसा है, साहित्य कैसा है, कला कैसी है, संस्कृति कैसी है, उसके ऊपर जो लिखा हुआ, अ, एलिजी है, उसके ऊपर जो किया गया व्यक्त जो दुख है उसको हम इम्पर्सनल एलिजी कहते हैं। जैसे elegy written in a country churchyard, ये थॉमस ग्रे के द्वारा लिखी गई एक एलिजी थी। मिल्टन के द्वारा लुसिडस लिखी हुई एलिजी अपन सबको पता है। Milton, John Milton on his blindness poem से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन करा दिए हैं पिछले एक वीडियो में, आपने उसको नहीं देखा तो देखें। तो यहाँ पर दोस्तों एलिजी की बात खत्म होती है। उम्मीद है कि आपको एलिजी बहुत अच्छी तरह से समझ में आई होगी। और हमने पिछले वीडियो में सोनेट के ऊपर डिस्कशन किया है, हमने पिछले वीडियो में एपिक के ऊपर डिस्कशन किया है, हमने ओड पर डिस्कशन किया है। तो ये जैसे ही ये फिगर ऑफ स्पीच हमारी पूरी हो जाएंगी, लिटरेरी फॉर्म्स हमारी पूरी हो जाएंगी, इनके ऊपर हम क्वेश्चंस भी बात करेंगे। कौन कौन से प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन है उन सभी क्वेश्चन के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। और एलिजी आपको पसंद आया चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। अगली क्लास में फिर मिलते हैं। नमस्कार।